दोस्तों 30 मई 2022 को देर रात ब्राइटकॉम ग्रुप के नतीजे आ गए हैं और बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स ने डिविडेंड भी रेकमेंड किया है। ये इस कंपनी का फाइनेंशियल रिजल्ट है और यहाँ सारे फिगर लैक्स में बताए गए हैं एक्सेप्ट अर्निंग पर शेयर। मैं आपको इस कंपनी के कॉन्सोलिडेटेड फाइनेंशियल रिजल्ट के बारे में बताऊंगा। Q4 में रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन 1240 करोड़ है। Q3 में ये 2021 करोड़ था और प्रीवियस ईयर के Q4 में 699 करोड़ था। तो रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन में ईयर ऑन ईयर बेसिस पर लगभग 77% की बढ़त है, लेकिन क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर ये लगभग उनचालीस परसेंट गिरा है। Q4 में टोटल इनकम एक हज़ार दो सौ उनचालीस करोड़ है, जो Q3 में ये 2021 करोड़ था और प्रीवियस ईयर के Q4 में ये 718 करोड़ था। तो टोटल रेवेन्यू में 72.5% की बढ़त है और अगर हम लोग क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर देखें तो ये 38.7% गिरा है। Q4 में प्रॉफिट बिफोर टैक्स 316 करोड़ 50 लाख है। Q3 में ये 505 करोड़ 71 लाख था और प्रीवियस ईयर के Q4 में ये एक सौ इक्यानवे करोड़ 8 लाख था। तो प्रॉफिट बिफोर टैक्स में ईयर ऑन ईयर बेसिस पर पैंसठ परसेंट की बढ़त है और क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर देखें तो ये लगभग सैंतीस परसेंट गिरा है। Q4 में प्रॉफिट आफ्टर टैक्स या नेट प्रॉफिट 223 करोड़ 5 लाख है। Q3 में ये तीन सौ इकहत्तर करोड़ चौवालीस लाख था और प्रीवियस ईयर के Q4 में ये 140 करोड़ था। तो पैट में ईयर ऑन ईयर बेसिस पर उनसठ परसेंट की बढ़त है, लेकिन क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर पैट लगभग 40% गिरा है। बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स ने 30 पैसे प्रति इक्विटी शेयर का Final Dividend रिकमेंड किया है और इस डिविडेंड की अप्रूवल आने वाली एजीएम में ली जाएगी। क्वार्टर फोर में इस कंपनी का ऑपरेटिंग मार्जिन लगभग 31% है, जो Q3 में ये 28% था और प्रीवियस ईयर के Q4 में ये 32% था। तो ऑपरेटिंग मार्जिन में ईयर ऑन ईयर बेसिस पर 1% की गिरावट हुई है, लेकिन क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर इसमें अच्छी खासी बढ़त है। तो हम लोगों ने देख लिया इस कंपनी का revenue from operation, profit before tax और प्रॉफिट आफ्टर टैक्स, इन सभी में ईयर ऑन ईयर बेसिस पर बढ़त हुई है, लेकिन क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर इसमें गिरावट है। और इस कंपनी ने अपने ऑपरेटिंग मार्जिन को 31% के आसपास मेंटेन रखा है। तो दोस्तों, आप इस वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को अधिक से अधिक लोगों के साथ शेयर भी करें। बहुत-बहुत धन्यवाद।